बहुत लोग जब भरवां KARELA बनाते हैं तो उसकी स्टफिंग को लेकर थोड़े परेशान होते हैं कि किस तरीके से बनाएं जो कि कड़वा ना बने, उसे उबालें, सुखाएं, नमक लगाएं या क्या। पर आपको ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आज एक खास स्टफिंग के साथ मैं आपको बताने जा रही हूँ भरवां करेले की sabzi. Hello friends, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं किचन में, सीधा दिखाते हैं आपको स्टफ Karele यानी कि भरवां करेले की बहुत ही खास रेसिपी। भरवां करेले के लिए आज हम यूज़ करेंगे बहुत ही खास मिक्सचर, बहुत ही खास पेस्ट का, जो शायद ही पहले कभी आपने Karele की रेसिपी में यूज़ किया हो। लेकिन इस Karele को अगर आप इस तरीके से बनाएंगे इस स्टफिंग के साथ, यकीनन बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और बहुत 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 ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। तो अगर आप बनाने जा रहे हैं Karele की स्टफिंग वाली यानी कि भरवां करेले की सब्जी, तो प्लीज़ इस रेसिपी को पूरा देखिए, एंजॉय कीजिए और ट्राई ज़रूर कीजिएगा अपने किचन में। बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। जिन लोगों की शिकायत होती है कि स्टफ़ Karele भरने के बाद हमें इसमें धागा बांधना पड़ता है, बिखर जाता है, निकल जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप Karele को कैसा भी मोड़ तोड़ लीजिए, वो बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आएगी और बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। सबसे ख़ास बात कि इस रेसिपी में हमें ज़्यादा ऑयल की भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही कम ऑयल के साथ, बहुत ही कम मसालों के साथ हम ये स्टफिंग वाली टेस्टी सब्जी बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर लिए हैं सबसे पहले आधी किलो Karele, और Karele को अच्छे से धो के आपको साफ़ कर लेना है, जिससे कि अच्छे से आप पोंछ लीजिए, धो के रख लीजिए। और यहाँ पे हमें Karele जो है ना ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं लेने हैं और ना ही ज़्यादा पतले लेने हैं। स्टफिंग वाले Karele थोड़े मोटे ही होते हैं। तो इस Karele को हमें बीच में से एक चीरा लगाना है, लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, इसका छिलका निकाल लेंगे। Karele का जो कड़वापन होता है वो सबसे ज़्यादा उसके छिलके में होता है। Karele की जो ताकत होती है वो सबसे ज़्यादा इसके छिलकों में होती है। तो हम इन छिलकों को फेंकने वाले नहीं हैं, इनका आगे यूज़ करेंगे। तो हम जितने भी Karele हैं सभी करेलों को छील लेंगे एक एक करके, और इस जो छिलका हमारे पास निकल के बचा है, आया है, इस छिलके को भी हम आगे इस रेसिपी में यूज़ करेंगे। तो चलिए इस छिलके के बाद बचते हैं Karele छिले हुए। तो जो छिले हुए Karele हमारे पास हैं, अब इसमें हम लगाएंगे चीरा, यानी कि हमें बीच में से कट करना है, ऊपर का थोड़ा पार्ट छोड़ना है, नीचे का थोड़ा पार्ट छोड़ना है, बस हमें बीच में से इस तरीके से कट करना है, चीरा लगाना है जिसमें हम स्टफिंग भर सकें। और स्पून की हेल्प से जो इसमें बीज हैं अंदर, आप उन्हें बाहर निकाल लीजिए। चम्मच से ही बीज निकालने ज़्यादा आसान होते हैं चक्कू के अकॉर्डिंग। अगर आप नाइफ़ से निकाल रहे हैं तो उसमें दिक्कत हो सकती है, आपको कट लग सकता है, लेकिन जो है आप स्पून से ऐसे निकालिए, बहुत ईजिली रिमूव हो जाएंगे, KARELA बिल्कुल खाली हो जाएगा, अच्छे से परफेक्टली स्टफिंग भरने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे हमने Karele छील लिए हैं सभी, और जो Karele के बीज निकले हैं, अगर कच्चे बीज हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं मसाले में, अगर बीज पके हुए हैं तो आप इसे अलग हटा सकते हैं। तो यहाँ पे बीज पके हुए थे तो मैं इसका यूज़ नहीं करूँगी रेसिपी में।
इसके साथ ही हम लेने वाले हैं चार प्याज, और जो प्याज हमने चार लिए हैं उन्हें हमें चॉप करना है, पेस्ट नहीं बनाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ में हमें लिए हैं चार हरी मिर्च और एक कच्ची आमी, जिसे अभी हमें चॉप करना है प्याज के साथ ही। इन्हें बारीक बारीक कट करना है सभी चीज़ों को, तभी स्टफिंग बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि स्टफिंग में इनकी एक बाइट्स आती हैं। अगर आप पेस्ट बना देंगे तो स्टफिंग बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, इसलिए आप चॉपर का यूज़ कीजिए। चॉपर नहीं है तो कद्दूकस का यूज़ कीजिए, और नहीं तो नाइफ़ से ही बारीक बारीक कट करने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर मैंने चॉपर में करा है तो बहुत ईजिली चॉप हो गई हैं सभी चीज़ें एक साथ। इसके बाद हमें एक प्योरे बनाना है और वो हम बनाने वाले हैं मूंगफली और काजू के साथ। दो चम्मच के करीब मैंने मूंगफली लिए हैं और थोड़े से काजू के पीस लिए हैं। इन्हें हम डालेंगे मिक्सी के जार में। साथ में हम डालने वाले हैं लहसुन की कलियां। तो यहाँ पे लगभग मैंने पंद्रह लहसुन की कलियाँ, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है, वो भी इसके अंदर ही ऐड कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप पानी। पानी डालने के बाद अब इसे ढक देंगे और अच्छे से इसे पीस लेंगे। एकदम पेस्ट स्मूथ बन के तैयार होना चाहिए। तो देखिए ये जो मूंगफली का पेस्ट है ये हमारा बिल्कुल परफेक्टली डन है। ध्यान रखिए इसमें कच्चा लहसुन है तो इसे हमें पकाना ज़्यादा अच्छे से होगा। तो यहाँ पे अब शुरू करते हैं इसे बनाना स्टफिंग। और स्टफिंग के लिए सबसे पहले हम ना तेल डालेंगे दो चम्मच और उसमें हम तलेंगे Karele के छिलकों को। सबसे पहले हमें इन्हें छिलना है क्योंकि ये कड़वे होते हैं, तो इसलिए अगर आप इन्हें थोड़ा तलेंगे नहीं, भूनेंगे नहीं तो कड़वापन सब्जी में आ जाएगा। उस कड़वेपन को हटाने के लिए आपको इसे भूनना है अच्छे से। और ये भून के जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाएगा, क्रिस्पी हो जाएगा, तब इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे और बाद में ऐड करेंगे सब्जी में। तो सभी Karele के जो छिलके हैं वो हम निकाल लेते हैं और बचे हुए तेल में हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, साबुत जीरा यूज़ करा है, और एक चम्मच हम यहाँ पर सौंफ लेंगे। साथ में हम डाल देंगे पिसी चॉप की हुई प्याज, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च और आम। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके बाद देखिए जब आप दो से तीन मिनट इसे भूनते हुए हो जाएगा तो थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी प्याज, अच्छे से पक जाएंगी। अब इसके बाद जो हमने Karele के छिलके तल के रखे हुए हैं वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और उन्हें भी एक मिनट तक हम इसमें ही भून लेंगे। अब इसके बाद डाल देंगे हल्दी पाउडर, इसमें लाल मिर्च पाउडर, हींग, नमक स्वाद के अनुसार, और साथ में ही धनिया भी आपको इसके अंदर ऐड करना है। और सभी मसालों को मिक्स कर देना है अच्छे से प्याज के साथ। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें पेस्ट जो कि हमने मूंगफली का और यहाँ पर हमने काजू का पेस्ट तैयार करा है, उस पेस्ट को इसके अंदर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग दो से तीन मिनट इसे आप भून लीजिए, जिससे कि पेस्ट अच्छे से बिल्कुल मिक्स हो जाए, भुन जाए। और इसमें डाल देंगे आधी चम्मच हम बेसन, एक चौथाई चम्मच हम डाल देंगे इसमें चीनी। चीनी से क्या होगा, हल्का सा मिठास आएगा। बेसन से क्या होगा कि बेसन जो है ना, जितने भी लिक्विड की वजह से पतला हुआ है वापस से ड्राई कर देगा, स्टफिंग के लिए तैयार कर देगा। और चीनी से ज़्यादा मीठा नहीं होता, बस हल्का सा बैलेंस बन जाता है कड़वेपन का, खट्टेपन का, चीनी डाल देंगे तो। और ये बहुत ही टेस्टी सी स्टफिंग बन के तैयार है, जिसे हम एक प्लेट में बाहर निकालेंगे।
स्टफिंग को हमें ठंडा करना है क्योंकि इसे हमें भरना है अच्छे से, तो उसके लिए हमें इसे ठंडा करना होगा। रूम टेम्परेचर पे इसको हम लेके आएंगे। तो यहाँ पे स्टफिंग देखिए बिल्कुल भी आपको देख के नहीं फील हो रहा है कि इसमें हमने कोई क्रीमी चीज़ यानी कि मूंगफली या कोई ऐसा पेस्ट डाला है। बिल्कुल परफेक्टली डन है। आप खा के देखेंगे तो आपका ऐसा मन करेगा कि रोटी के साथ आप बिना Karele के ऐसे ही सूखा खा जाएं, क्योंकि बहुत ही टेस्टी स्टफिंग बनी है। जितनी टेस्टी स्टफिंग होती है उतनी टेस्टी सब्जी बनती है। तो यहाँ पे हमने Karele ले लिए हैं, जो Karele हमने छील के कट करके खाली करके रखे हुए थे स्टफ़ करने के लिए। और करेलों में हम डालते हैं स्टफिंग। सबसे पहले आप ध्यान रखिए कि जब भी आप स्टफिंग डालते हैं तो आपको उसको कॉर्नर्स में अच्छे से फिल करना है, ऐसा ना हो कि बीच में भर जाए और कॉर्नर खाली रह जाए। तो यहाँ पे हम कॉर्नर को फिंगर से अच्छे से दबाते हुए इसे भर लेंगे और फिर अच्छे से स्टफिंग को सेट कर देंगे। तो यहाँ देखिए Karele को आप कैसे भी मोड़ तोड़ लीजिए, वो बिल्कुल भी स्टफिंग गिरने वाली नहीं है, बिल्कुल परफेक्टली डन है। तो इसी तरह हम बाकी के जितने भी हमने Karele लिए हैं सबको भर लेंगे और सबको स्टफ़ करने के बाद ये देखिए Karele बिल्कुल तैयार है। तो Karele जो हैं स्टफिंग के बाद कितने ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा खूबसूरत, बहुत ही स्वादिष्ट लग रहे हैं। लेकिन आपको रियलिटी इसकी बनने के बाद पता चलेगी जब आप इसे सर्व करेंगे, जब आप इसे खाएंगे। तो अब इसको हम फाइनली बनाने के लिए रख लेते हैं पैन और उसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल। और यहाँ पे तेल हल्का सा जब गर्म हो जाएगा तो उसके बाद जो हमने स्टफ़ करके Karele रखे हुए हैं उन करेलों को हम इसके अंदर रखेंगे एक एक करके। इसमें हमें कोई मसाला कुछ भी ऐड नहीं करना है, तेल में हमें डायरेक्ट Karele रखने हैं। और Karele जो हैं इसमें रखने के बाद हम ढक के इसे पकाएंगे जिससे कि ये जल्दी पक जाए। और आपको ध्यान रखना है कि ढक के पकने के बाद दो मिनट बाद आप इसको ढक्कन को हटाएंगे और थोड़ा सा टर्न करेंगे, मोड़ेंगे हल्का सा, जिससे कि Karele हम चारों तरफ से पका सकें। तो नीचे से पक चुके हैं, थोड़ा साइड में से पकाएंगे और थोड़ा सा नमक इसके ऊपर से हम डालेंगे और फिर से वापस ढक्कन लगाएंगे। नमक क्यों डालेंगे? क्योंकि हमें करेलों को जो अंदर स्टफिंग में नमक है लेकिन बाहर के कवर में नमक नहीं है, तो उसमें हम नमक ऐड कर देंगे तो उसके अंदर अच्छे से बाहर भी नमक चला जाएगा। करेलों को पलटते हुए अच्छे से आप पका लीजिए और जो नमक है दोनों तरफ आपको जब भी पलटेंगे तभी थोड़ा थोड़ा इसके अंदर डालना है, वापस से लीड लगानी है। तो देखिए Karele जो है हमारे परफेक्टली अच्छे से पक चुके हैं, डन हो चुके हैं। Karele जो आप चम्मच से काट के भी देख सकते हैं, अगर वो कट रहे हैं यानी कि उसका कवर अच्छे से गल चुका है, नहीं कट रहे हैं तो और दो मिनट के लिए आप छोड़ सकते हैं। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं अच्छे से। तो मैं इन्हें बाहर निकाल लेती हूँ एक प्लेट के ऊपर। तो Karele की जो स्टफिंग है वो इसकी सबसे ख़ास बात है, बहुत टेस्टी लगती है, बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। Karele गलते भी हैं, करेलों को बांधने के लिए कोई हमें धागे वगैरह की ज़रूरत भी नहीं पड़ती बिल्कुल भी, क्योंकि जो स्टफिंग में आपने हमने लिक्विड डाला है, जो हमने उसके अंदर पेस्ट डाला है, उसकी वजह से पूरी स्टफिंग जो है एक साथ इकट्ठी रहती है, सेट रहती है। और आप इस Karele को अगर बना के खाएंगे यकीनन आप इसके बाद और कोई भी रेसिपी, कोई भी स्टफिंग Karele के अंदर फिल नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
तो आपको Karele की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। Karele का सीज़न चल रहा है, मार्केट में आपको KARELA बहुत ईजिली मिल जाएगा। और अगर आप सिंपली Karele को तल तल के और भून भून के खा के परेशान हो गए तो स्टफिंग वाले Karele ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार आप बना के रख सकते हैं, दो दिन तक आप आराम से स्टफिंग वाले Karele को एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। खाने, दाल, सब्जी किसी के साथ सर्व कर लीजिए, बहुत टेस्टी है और रेसिपी भी बहुत ही इजी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए, स्टफ़ Karele की, भरवां Karele की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नई टेस्टी सी रेसिपी के साथ Reena Kitchen point में। तब तक के लिए बाय बाय।